हेलो दोस्तों तो आपका अपने चैनल cmc quiz में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज करेंगे हम super 25 question VBA का, जिससे दोस्तों बहुत ही आपको हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं VBA से। और मैं कंफर्म कहता हूं कि जो 21 से शुरू होने वाले क्वेश्चन हैं उनमें से तो ज़रूर ज़रूर कुछ ना कुछ आएगा ही। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि VBA stand for, VBA stand for होता है आपका विजुअल बेसिक एप्लीकेशन, जो ए है जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि dash is the shortcut key to enter into VBE environment. अब VBE की फुल फॉर्म होती है दोस्तों विजुअल बेसिक एडिटर। तो इसके जो इसमें एंटर करने के लिए सिंपली आपको ऑल्ट एफ इलेवन प्रेस करना पड़ता है, तो सी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि dash key is use to start debug process. दोस्तों जब भी हम चेक करते हैं जब एरर अपने VBA के अंदर तो एफ फाइव प्रेस करते हैं, तो ये जो हमारा वो डीबग प्रोसेस के लिए होता है, तो ये आंसर जो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि I D E stand for, I D E की फुल फॉर्म है आपका इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट, तो ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which, which of the following is use for declaring variable, यानी वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए आपका जो यूज़ किया जाता है वो डिम, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन
क्वेश्चन है दोस्तों कि dash convert all the character of a string to capital, यानी कि अगर आपको, अ, जितने भी आपके करेक्टर है उसको, अ, कैपिटल करना है तो उसके लिए आपको कौन सा स्ट्रिंग फंक्शन यूज करना पड़ता है, तो आपका वो यू केस यानी कि अपर केस, तो बी जो है हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि which of the following function return the length of the phrase, यानी कि अगर आपको आपने किसी भी फ्रेज के लेंथ जानना है कि कितने वर्ड्स है उसमें, तो उसके लिए यूज होता है आपका लेन, एल ई एन आपका यूज होता है, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि which of the following is not a string function, तो लेन, एल केस, यू केस, तो सारे ये तो आपके सारे स्ट्रिंग फंक्शन है, तो यहाँ पे जो है क्वेश्चन में नोट कह रहा है तो नॉन ऑफ दीज हो जाएगा, तो डी आंसर जो है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which is not a integer data type, तो आपका जो इनमें से कौन सा इंटीजर डेटा टाइप नहीं है वो है आपका सिंगल, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों कि A D O stand for, तो ए डी ओ होता है आपका एक्टिव एक्स डेटा ऑब्जेक्ट, तो बी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि dash is the set of instruction that perform action, तो, अ, परफॉर्म एक्शन के लिए जो आपका डैश है वो है प्रोसीजर, प्रोसीजर जो आपका, अ, परफॉर्म एक्शन करता है, तो सी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि Which of the following is use as the assignment operator for many mathematical expression. तो दोस्तों मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के लिए जो यूज होता है आपका वो इक्वल्स टू का साइन यूज होता है, तो सी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इनको समझने के लिए आपको सिर्फ डेटा टाइप और इनके मेमोरी साइज, यानी कि इन डेटा टाइप्स के जो है मेमोरी साइज कितनी होती है। सिंपली दोस्तों इनमें से ऐसे क्वेश्चन आपको आ जाता है, तो मैंने इस क्वेश्चन को ऐसे ही रखा है। तो बाइट के लिए जो है वन बाइट ही होता है, बुलियन के लिए होता है टू बाइट, इंटीजर के लिए टू बाइट, लॉन्ग के लिए फोर बाइट। अगर दोस्तों आपने चैप्टर नहीं देखा है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके जल्दी से वीडियो देखें ताकि आपको और भी इन्फॉर्मेशन पता चल सके VBA के बारे में। तो सिंगल के लिए आपका फोर बाइट होता है, डबल के लिए एट बाइट, करेंसी के लिए एट बाइट, डेट के लिए भी एट बाइट होता है और ऑब्जेक्ट के लिए फोर बाइट होता है। तो ये आपके साइज़ है मेमोरी में डेटा टाइप्स के। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि कैड स्टैंड फॉर, तो कैड स्टैंड फॉर होता है आपका कंप्यूटर एडिट डिज़ाइन, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि डिस्प्ले इमीडिएट विंडो। दोस्तों VBA में VBA में इमीडिएट विंडो को ओपन करने के लिए हम कंट्रोल जी का उपयोग करते हैं, तो सी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि in VBA how many type of access specifier in VBA in available in VBA। तो दोस्तों आपके फोर टाइप्स होते हैं स्पेसिफायर के, एक तो होता है पब्लिक, प्राइवेट और एक होता है प्रोटेक्टेड और एक होता है फ्रेंड। तो फोर होते हैं आपके स्पेसिफायर्स। नेक्स्ट तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि what will be the output of following VBA code. जो ये हमारा कोड दिख रहा है इसका आउटपुट क्या होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे फॉर्मेट जैसा कि दिख रहा है hash tag one one two thousand seventeen, और जो इसका फॉर्मेट है वो पहले ईयर आएगा, फिर मंथ और फिर डेज। तो दोस्तों अगर नाइन तक वैल्यूज़ होती है तो ज़ीरो आता है उससे पहले, अगर नाइन के बाद है तो कोई बात नहीं, वो तो दस ले लेगा, ग्यारह बारह जो भी है वो ले लेगा। नाइन तक आएगी तो ज़ीरो आएगा, क्योंकि यहाँ पे टू बार एम लिख रखा है और टू बार डे लिख रखा है। तो यहाँ पे देखते हैं इसे सबसे पहले ईयर जो है 2017 यहाँ पे आ गया, मंथ आ गया वन और डे आ गया वन, तो ये बी जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। अगर दोस्तों इन ऐसे क्वेश्चंस को आप ध्यान से देखेंगे तो इसका आंसर जो आपको इनमें ही मिल जाएगा, तो ध्यान से इन वाले क्वेश्चंस को देखना पड़ेगा आपको, कोड वाले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which shortcut key is use to open code window in VBA। तो VBA में कोड विंडो को ओपन करने के लिए सिंपली आपको F7 press करना पड़ता है, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि D L L stand for, तो D L L stand for होता है आपका डायनामिक लिंक लाइब्रेरीज, तो ये जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि how many operators in VBA, तो आपके जो ऑपरेटर्स है वो चार तरह के हैं VBA के अंदर, अर्थमेटिकल, लॉजिकल, कंपैरिजन और कॉन्कैटिनेट ऑपरेटर। तो फोर टाइप के ऑपरेटर है। अगर आपने चैप्टर नहीं देखा तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज़रूर वीडियो देखें।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ गया दोस्तों, फिर से आपको कोड है और उसके बेस पे आंसर देना है कि what will be the output of following code. तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कोड मिल गया है, इनको ध्यान से हम देखेंगे। तो x इक्वल्स टू इंस्टीट्यूट हो गया। तो दोस्तों पहले यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर हो गया और वेरिएबल जो हमारा वो कांस्टेंट है, तो जो इंस्टीट्यूट है वो क्या है, कांस्टेंट वेरिएबल है। तो यहाँ पे देखेंगे फॉर्मेट में क्या है कि x जो है हमारा, यानी कि वेरिएबल जो है हमारा इंस्टीट्यूट, वो क्या है, ग्रेटर देन का साइन है, यानी कि अपर केस हो जाए। तो इंस्टीट्यूट है जो वो अपर केस होगा, तो हमारा ये वाला सी जो आंसर है वो राइट आंसर हो जाएगा अपर केस में। तो दोस्तों देखा इसका आंसर जो है इसमें ही छुपा होता है, तो ध्यान से जो ये हमारा कोड होता है उसको देखना पड़ता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि what will be the output of following VBA code. इसमें भी आपको कोड के थ्रू ही आंसर देना है। ध्यान से देखते हैं दोस्तों इसको। तो यहाँ पे देखो तो वेरिएबल डिक्लेयर हो गया आपका मैथमेटिक्स है, यानी कि कांस्टेंट वेरिएबल डिक्लेयर हो गया मैथमेटिक्स है। इसमें देखो यहाँ पे राइट और जो ये हमारा वेरिएबल एस टी आर है उसमें से सिक्स, यानी कि सिक्स वर्ड चाहिए हमें राइट से, तो M A T H E M six word हो गया, तो मैथम जो हो गया हमारा राइट आंसर हो गया। तो बी जो हमारा वो एकदम से राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें भी देखो दोस्तों कि what will be the output of following VBA code. तो इस तरह के क्वेश्चन आपके आने आने कंपलसरी है आपके एग्जाम में। तो देखते हैं इसका भी देखते हैं, ध्यान से देखेंगे दोस्तों इसको। देखो यहाँ पे दोस्तों जो हमारा स्ट्रिंग है वो डिक्लेयर हो गया कि time is money, variable S जो है ये हमारा वेरिएबल एस है वो उसका डिक्लेयर हो गया कि टाइम इज मनी. अब क्या करें यहाँ पे लेंथ, यानी कि इसमें कितनी वर्ड्स है उनको बताना है। तो दोस्तों स्पेस बार जो स्पेस होता है उसको भी काउंट करता है कंप्यूटर, तो स्पेस को ना भूले। देखो यहाँ पे टाइम जो है फोर हो गया और एज टू तो सिक्स हो गया, और ये जो हमारा मनी है वो फाइव हो गया, तो सिक्स और फाइव हो जाता है इलेवन, और देखो दो बीच में स्पेस है तो इलेवन और टू थर्टीन हो जाता है। तो दोस्तों सिंपली यहाँ पे थर्टीन जो है इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखो दोस्तों आउटपुट में जो हमें दिखाना है वो द लेंथ इज, तो द लेंथ इज भी आना चाहिए आउटपुट में, तो द लेंथ इज थर्टीन. तो और यहाँ पे देखो दोस्तों द लेंथ इज कैपिटल भी लिखा है, लेकिन यहाँ पे कैपिटल नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे आपका स्मॉल में ही लिखा हुआ है। तो यहाँ पे लेंथ इज थर्टी जो हमारा सी आंसर जो है वो राइट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको ऐसे ही सिंपल मिलेगा कि what will be the output of following VBA code. अब ये वाला कोड देखते हैं आपको ये क्या कह रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे सब, और यहाँ पे देखो आपका जो वेरिएबल है वो डिक्लेयर हो गया, कांस्टेंट है कि होल हार्टेड लिखा हुआ है। अब इसमें देखो मिड से क्या कह रहा है, सिक्स और फोर, यानी कि जो सिक्स से लेके फोर तक जो है वो हमें चाहिए। तो सिक्स से एच ओ एल ई हो गया आपका एच, एच आ जाता है आपके सिक्स नंबर पे, तो एच हो गया, ई आ गया, ए आ गया और आर आ गया। तो यह जो हमारे फोर वर्ड हो गए यही इसका आंसर हो जाएगा मिड से। तो जो हमारा ये आंसर हो गया हर्ट।
here. तो जो बी आंसर है वो हमारा राइट हो जाएगा, बी आंसर जो हमारा वो राइट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि what will be the output of following VBA code. तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको ये वाला कोड देख के आउटपुट बताना है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे जो ए इक्वल्स टू क्या है, नाइन जो है आपका वो कांस्टेंट वैल्यू है। तो इसका क्या कह रहा है कि ए जो है वो किसका स्क्वायर है, स्क्वायर पूछ रहा है इसका। तो थ्री का स्क्वायर होता है दोस्तों आपका नाइन, तो ए जो हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके आते हैं VBA के। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके जाए और सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, ताकि मेरे और भी वीडियोस मिलते रहे। तो दोस्तों thank you, thank you for watching and keep subscribe.